दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, क्योंकि फाइनल ईयर mbbs के अंदर तो इससे लॉन्ग क्वेश्चन आता ही है, इसके साथ साथ आपका neetpg एम्स इनमें कोई साल नहीं जाता है जिस साल इस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आता है। तो ये टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू हैं, जितने भी रिलेटेड पॉइंट हैं, जितने भी रिलेटेड सब टॉपिक हैं, वो सारे इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। बस आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है और इसको समझना है। तो सबसे पहले बात आती है दोस्त, most common cancer in female in india, वो होता है ब्रेस्ट कैंसर, ठीक है। सेकंड मोस्ट कॉमन क्या आता है, वो आता है Cervical cancer. उसी Cervical cancer आज हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट कैसे होता है Cervical cancer, वो होता है एचपीवी इन्फेक्शन की वजह से। ये नॉर्मली एक एपिथेलियोट्रोपिक वायरस है और स्क्वैमस एपिथेलियम को इफेक्ट करता है, जो आपका ट्रांजिशनल zone होता है सर्विक्स के अंदर, वहाँ से वहाँ पर, ठीक है। आपका लगभग मोस्ट वुमेन होती हैं वो वायरस को क्लियर कर देती हैं, लेकिन कुछ वुमेन में ये वायरस परसिस्ट रहता है, पर इन्वेसिव चेंज होते हैं, उसके बाद आपका कार्सिनोमा में चेंज होता है, इन्वेसिव चेंज में, ठीक है। आपको लगभग नॉर्मल टाइम इसमें दस साल से तीस साल लग जाते हैं इसको कार्सिनोमा इन्वेसिव चेंज में कन्वर्ट होने के लिए। तो ऐसा कैंसर इतना इंपॉर्टेंट कैंसर है, तो universal screening इसके अंदर होती है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है आपका डायरेक्ट universal, universal screening है, वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं आपके एमबी के अंदर भी और neetpg के अंदर भी। तो सबसे पहले कौन बताता है आपको कि universal screening के बारे में, फिगो। तो स्टार्ट, स्टार्ट कब होता है ये, जब ट्वेंटी वन ईयर, बीस साल तक नॉर्मली हर किसी वुमेन के अंदर या गर्ल के अंदर आपका ये वायरस रहता है, लेकिन इक्कीस साल के बाद हमें इसकी Screening स्टार्ट करते हैं। इक्कीस से ट्वेंटी नाइन ईयर तक हम करते हैं पैप स्मीयर, और क-, कब करेंगे, तीन साल के इंटरवल के टाइम पे। और यदि तीस साल के बाद हो जाता है तो हम करते हैं pap smear plus H P V. H P V जो आपका एच पी वी वायरस को डिटेक्ट करने का टेस्ट है, ये हायर सेंसिटिविटी होता है, इसमें हायर स्पेसिफिक होता है। दोनों टेस्ट करते हैं और कब करते हैं, फाइव ईयर के इंटरवल में। ये जो हर एक पॉइंट है ना दोस्त इसके अंदर, वो हर एक पॉइंट आपका एमसीक्यू की फॉर्म में आता है आपके साथ एग्जाम में। उसके बाद आता है Screening हम कब स्टॉप करते हैं, सिक्सटी फाइव ईयर में। यदि लास्ट आपका डिकेड के अंदर नॉर्मल था तब हम सिक्सटी फाइव में करते हैं, यदि आपको थोड़ा कन्फ्यूजन है तो हम सेवेंटी फाइव ईयर तक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो बात कह रहा था मैं, इक्कीस साल तक आपका normally women H P V infection clear कर देती हैं, लेकिन थर्टी के बाद, बीस इक्कीस से पहले हर किसी को होता है और तीस के बाद नॉर्मली क्लियर कर देते हैं। उसके बाद आता है डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइन। अभी अब हमने जो गाइडलाइन देखी वो थी आपका फिगो, फिगो ने दिया था। फिगो एक ऑर्गेनाइजेशन है दोस्त जो आपका मेनली इन चीज़ों को रेगुलेट करता है। तो डब्ल्यू एच ओ क्या करता है, Screening और ट्रीट दोनों में दोनों बताता है। Screening स्टार्ट कब करना है इसके अकॉर्डिंग, डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग तीस साल के बाद, ठीक है, क्योंकि मोस्ट कॉमन एज होती है वो तीस साल से लेकर फोर्टी नाइन ईयर तक होती है। इसमें हम सबसे पहले एच पी वी टेस्ट सबसे ज़्यादा प्रीफर्ड किया जाता है एवरी फाइव ईयर। वी आई ए क्या होता है, visual inspection of acetic acid, ये हुआ था आपका। और पैप स्मीयर दोनों तीन से पाँच साल के इंटरवल में करते हैं हम, और इन दोनों को H P V plus V I A is more preferred than H P V, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं दोस्त आपका इसका वैक्सीन पे। वैक्सीन आपका मेनली देखिए तीन टाइप के वैक्सीन होते हैं दोस्त। यदि इस तरह हम कॉमन आपका कैंसर का कोज है तो तीन टाइप के हम वैक्सीन यूज़ कर सकते हैं। एक आपका सर्वावेरिक्स, एक आपका गार्डासिल, एक आपका गार्डासिला, गार्डासिल नाइन जो अभी एफ डी अप्रूव्ड है। तो ये आपका बाइवेलेंट होता है। ये कौन से वायरस के खिलाफ, सिक्सटीन और एटीन के खिलाफ। ये आपका क्वाड्रीवेलेंट होता है, सिक्सटीन, एटीन और सिक्स और इलेवन। ये आपके नाइन, मतलब नाइन इसके अंदर स्ट्रेन होती हैं, six, eleven, sixteen, eighteen, thirty one, thirty three, forty five. ये नाइन के नाइन स्ट्रेन आपसे कई बार एग्जाम के अंदर आती हैं कि कौन से कौन से ऑप्शन दिए जाते हैं। ये आपका फोर्टी फाइव ईयर तक अप्रूव है और Screening आपको लेकिन करनी है। उसके बाद दोस्तों हमारा जो आता है वो आता है आपका पैप स्मीयर। पैप स्मीयर के बारे में आपका शॉर्ट नोट भी आता है इसके अंदर। पैप स्मीयर के बारे में हमें क्या पता होना चाहिए, एक साइटोलॉजी टेस्ट है, Screening टेस्ट है, और इसकी, इसके बाद यदि कोई एबनॉर्मलिटी आती है तो कंफर्मेशन हमें रिक्वायर्ड होता है। तो कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं, आयरेक्स स्पैचुला और आपका साइटो ब्रश है वो आपको यूज़ किया जाता है। तो नॉर्मल जो आपका वो होता है एंडोसर्विक्स वो होता है टाल कोलमनार एपिथेलियम, एक्टोसर्विक्स होता है स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम। और यदि वहाँ पर मेटाप्लेसिया होता है ट्रांसफॉर्मेशन zone, तो वहाँ पर अपने को पैप स्मीयर की हेल्प से पता चल जाता है कि हाँ कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। तो उसके बाद हमें इनमें देखिए नॉर्मली हम पैप स्मीयर करते हैं तो क्या क्या एबनॉर्मलिटी मिलती हैं। पहले एबनॉर्मलिटी मिलती है दोस्तों, पहले सबसे पहले नॉर्मल मिलेगा अपने को, ठीक है। तो सेकंड नंबर आता है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन है आपका, इन्फेक्शन हो सकता है वो, उसका थोड़ा आइडिया मिल-, मिलता है। उसके बाद रिएक्टिव इन्फ्लेमेटरी हीलिंग चेंज मिलते हैं। उसके बाद आपका atypical squamous cell of under timed significance, ठीक है। उसके बाद थोड़ा और हम प्रोग्रेस करता है तो atypical squamous cell high grade lesion. उसके बाद लो ग्रेड स्क्वेमस इंट्राएपिथेलियल लीजन, उसके बाद आपका हाई ग्रेड और उसके बाद आपका कैंसर लास्ट स्टेज पे। तो इनके बाद हम हमको पता होना चाहिए कि हम ट्रीटमेंट क्या करते हैं। ट्रीटमेंट यदि हमारा इनके अकॉर्डिंग यदि माइल्ड डिस्प्लेसिया मिलता है, जो फर्स्ट कैटेगरी है सी आई वन वन, तो इसमें से आपको बता देता हूँ कि इनमें से कौन से कौन से सी आई वन है, टू है या थ्री है। तो सबसे पहले आता है आपका, यदि आपका ये कैटेगरी थी लो लो ग्रेड स्क्वेमस इंट्राएपिथेलियल लीजन, तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है कोल्पोबायोप्सी। यदि हाई ग्रेड है तो आपका कोल्पोबायोप्सी प्लस आपका एंडोसर्वाइकल क्यूरेटाज, और उसके बाद आपका जो सेकंड था उसमें भी हम आपका सेम वही प्रोसीजर है, लेकिन आपको लो ग्रेड और हाई ग्रेड के ज़्यादा याद रखने हैं कि कौन सी हमारी नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन होती है। तो यदि कोल्पोबायोप्सी फिर से करते हैं तो उसमें या तो हमारा C I C I N one category का माइल्ड डिस्प्लेसिया मिलेगा, या मॉडरेट डिस्प्लेसिया मिलेगा, या सीवियर डिस्प्लेसिया मिलेगा। और जो कार्सिनोमा इन सीटू है ना, वो भी इस कंडीशन के अंडर आता है। तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे दोस्त, इन इसके अंदर वन परसेंट का चांस होता है आपका टू ट्रांसफॉर्म इनटू कैंसर, इसमें फाइव परसेंट का, इस इसमें थोड़ा ज़्यादा होता है सबसे ज़्यादा। तो इसमें हम ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस कंजर्वेटिव करते हैं, लेकिन इसके अंदर ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड होता है। तो इसमें ट्रीटमेंट कौन सा, यदि लेकिन हम को टेस्ट होते हैं ना, जो दो टेस्ट करते थे वो वो हमें फॉलो अप करना होगा फॉर टू ईयर। यदि परसिस्ट रहता है आपका ये, तो हम ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो ट्रीटमेंट कौन से कौन से आते हैं, तीन दोस्त ट्रीटमेंट करते हैं हम। एक आपका क्रायोब्लेशन, एक आपका लीप, एक आपका कोनाइजेशन। तो क्रायोब्लेशन होता है ये आपका हम सबसे पहले करते हैं C I one one two three के लिए। यदि आप पैप स्मीयर से डायरेक्टली कुछ डायरेक्टली आप पैप स्मीयर से ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो लीप होता है वो आपका प्रीफर्ड किया जाता है। और यदि इन दोनों से ही थोड़ा आपका नहीं हो रहा ठीक, या लग रहा है कि इन दोनों से नहीं हो पाएगा, तो हमारा कोनाइजेशन होता है लास्ट चॉइस, ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं दोस्त, टिश्यू वहीं रहेगा, डिस्ट्रॉय वहीं करना है, ठीक है। मतलब ये हमारा अब्लेटिव प्रोसीजर है। उससे ज़्यादा ज़्यादा प्रीफर्ड आपका होता है लीप, प्रीफर हम ज़्यादा लीप को करते हैं कंपेयर टू क्रायोब्लेशन। उसके बाद दोस्तों आता है आपका Cancer Cervix. आपका मान मान लीजिए कि कार्सिनोमा इन सीटू के बाद आपका कैंसर में कन्वर्ट हो गया, तो उस, उसके बाद हम क्या कर देखिए, सबसे पहले रिस्क फैक्टर में कुछ पता होना चाहिए। Early age at first intercourse, ठीक है। चाइल्ड बर्थ का भी यदि एज कम, फर्स्ट टाइम चाइल्ड बर्थ था उसका उस टाइम एज कम था, वो भी रिस्क फैक्टर है। Multiple sexual partner study, low socio economic status और कुछ सेम ऐसे ही कुछ आपके रिस्क फैक्टर हैं। इस पर क्वेश्चन आते हैं कि इसके लिए कौन सा रिस्क फैक्टर है। तो उसके बाद दोस्त आता आपका इसके अंदर most common type. Most common type होता है squamous cell type four sixty nine percent case में, और एडिनोकार्सिनोमा होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट केस में। उसके बाद ये पूछा जाता है कि आपकी स्टेज पूछे जाते हैं इसके अंदर कि स्टेज, स्टेज हम कैसे करते हैं, स्टेज अकॉर्डिंग बाय फिगो और प्रोग्नोस्टिक फैक्टर होते हैं इसके अंदर stage of carcinoma more than lymph node status. तो हम कैसे सबसे पहले देख लेते हैं स्टेज हमको कैसे इसको करना है। आपको हर बार नहीं तो लगभग हर साल छोड़ के एक साल छोड़ के आपको स्टेज दी जाती है क्वेश्चन के अंदर और आपसे पूछा जाता है ट्रीटमेंट क्या है। तो स्टेज वन ए, ए वन क्या है, less than three M M in depth, ये आपको तीन से लेकर पाँच तक है। बी वन पाँच से लेकर पाँच एम एम से लेकर दो सेंटीमीटर के बीच, ये दो से चार, मतलब शुरू में आपको मैंने याद रखना है कि ये डेप्थ के अकॉर्डिंग है, वन ए वन बी, ठीक है। ये वन ए वाला हम कोनाइजेशन करते हैं, ए टू वाला हम टाइप टू हिस्टेरेक्टोमी, हम टाइप बी या टाइप टू हिस्टेरेक्टोमी हम करते हैं। यदि फैमिली हमें कंप्लीट नहीं है तो हम कोनाइजेशन हम कर सकते हैं, ठीक है। तीसरे कैटेगरी में क्या आता है, उसमें आता है जब आपका अपर टू थर्ड वेजाइना में आपका पूछ जाता है ये कैंसर। थर्ड स्टेज में आपका लोअर वन थर्ड में, और उसके बाद सी वन के अंदर आपका pelvic lymph node, para aortic lymph node और लास्ट में आप ब्लेडर और डिस्टेंट मेटास्टेसिस के केस में फोर्थ स्टेज पे आता है। तो ट्रीटमेंट क्या होगा इसके अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। ए वन और ए टू हम डिस्कस कर चुके हैं, तो बी वन बी टू में हम टाइप थ्री हिस्टेक्टोमी करेंगे, वन बी थ्री में आपको कीमो रेडिएशन करना है, ठीक है। सेकंड ए में ए वन में टाइप थ्री हिस्टेक्टोमी और रेस्ट फेज में कीमो रेडिएशन, ये आपकी ट्रीटमेंट चॉइस है दोस्तों। हिस्टेक्टोमी तो टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री आपको बता देता हूँ मैं थोड़ा सा कि कैसे क्या करते हैं। तो सबसे पहले आपका टाइप वन है, वो आपका उसमें यूट्रस सर्विक्स दोनों हम निकालते हैं, सिंपल हिस्टेक्टोमी बोलते हैं। इसमें टाइप टू में हम क्या करते हैं, parametrium plus uterus plus cervix और वन थर्ड वजाइना निकालते हैं, इसको मॉडिफाइड रेडिकल हिस्टेक्टोमी बोलते हैं। और टाइप थ्री के अंदर हम uterus, cervix, all of the parametrium और Two third vagina plus pelvic lymphadenectomy हम करते हैं। ये आपका आता है टाइप थ्री हिस्टेक्टोमी के अंदर। तो हमने देखा था एक तो हमारा उसके अंदर था हिस्टेक्टोमी, एक था कीमो रेडिएशन। तो कीमो रेडिएशन बचा है बस। कीमो रेडिएशन में हम क्या करते हैं दोस्त, कीमो रेडिएशन के अंदर मतलब कीमोथेरेपी प्लस रेडिएशन। कीमोथेरेपी में सिस्प्लेटिन प्रीफर करते हैं फाइव रेडिएशन से, लेकिन जो रेडियोथेरेपी होती है वो नॉर्मली हम हमको हमें दो पॉइंट पे देना होता है, point A in pelvis, point two B in pelvis. Point A pelvis की लोकेशन पता होनी चाहिए, ये आपका टू सेंटीमीटर वो external orifice, three centimetre lateral to point A, direct location पूछी जाती है। और एक आपका रेडिएशन पूछी जाती है, इसके अंदर हम सेवन सेवन थाउजेंड से लेकर एट थाउजेंड तक देते हैं, इसके अंदर सिक्स थाउजेंड देते हैं, याद रखना ये पॉइंट। ठीक है दोस्त, ये आपके मेन था Cervical cancer के बारे में, हमने शुरू से लेकर लास्ट तक ट्रीटमेंट तक इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया। तो इस वीडियो को आप एक बार फिर से, मैंने बहुत जल्दी किया मैं मानता हूँ, लेकिन आपको थोड़ा खुद खुद नोट्स बना सकते हो, खुद एक बार दो दो बार दे सकते हो और थोड़ा फिर से रिवाइज करना पड़ेगा। ठीक है, तो मैंने सोचा कि इस पूरे टॉपिक को आप साथ डिस्कस किया जाए, तो होप इससे फ़ायदा होगा आपको क्विक रिवीजन के लिए भी और जल्दी चीज़ों को एक साथ समाप्त करने के लिए भी। तो अच्छा लगा है वीडियो तो आप ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। तो बाय।